Hello friends, welcome back to my channel. तो आप सब कैसे हो? आई होप आप सब बढ़िया होंगे, ठीक ठाक होंगे। फ्रेंड्स, आज की जो रेसिपी है वो है methi ke parathe। तो methi ke parathe बनाऊंगी मैं, और मैंने सबसे पहले जो मेथी है उसको छांट लिया है, उसको धो लिया है और बारीक काट लिया है। साथ ही में मैंने लिया है गेहूं का आटा। इसी के साथ मैंने कुछ हरी मिर्चें, अदरक, लहसुन ये ले लिया है और थोड़े से ड्राई मसाले लिए हैं। थोड़ा गर्म पानी लिया है आटा गूंदने के लिए, और अदरक, लहसुन और मिर्च को थोड़ा दरदरा पीस लेंगे। बिल्कुल इसका पेस्ट नहीं बनाना है, इस तरह से पीसा हुआ दरदरा मसाला चाहिए। अब एक खुले बर्तन में, अ, गेहूं का आटा ले लेंगे या परात में, और उसके साथ ही हम डाल देंगे बारीक कटी हुई मेथी, दरदरा पीसा हुआ मसाला, अदरक, लहसुन और मिर्च का। साथ ही में ले लेंगे कुछ ड्राई मसाले, नमक, लाल मिर्च पाउडर, गरम मसाला और थोड़ी अजवाइन। आप हरी मिर्च को स्किप कर सकते हैं या लाल मिर्च को स्किप कर सकते हैं, जो आपको अच्छी लगती है वो डाल सकते हैं। अब इसमें गर्म पानी डालकर थोड़ा-थोड़ा करके हम इसको गूंद लेंगे, एक सॉफ्ट डो तैयार कर लेंगे। इसी के साथ मैंने इसमें थोड़ी सी हल्दी डाली है जिससे कि कलर थोड़ा सा अच्छा आएगा। चलिए, आटा तैयार हो चुका है। इसके बाद हम बना लेंगे पराठे। तो पराठे बनाने के कई तरीके हैं। आप इस तरह से पेड़ा लेकर एक गोल, अ, रोटी की शेप में बना सकते हैं, या फिर आप तिरकोना या स्क्वायर शेप बनाते हैं जैसे, वैसे घी अंदर लगाकर पराठे के और फिर बना सकते हैं। तो मैंने गोल पराठा बनाया है, आप इस तरह से गोल पराठा बनाएं और तवे के ऊपर रखकर दोनों तरफ से सेक लें। और आप जोन सा भी तेल यूज़ करते हैं या घी यूज़ करते हैं, अगर आप देसी घी यूज़ करते हैं या डालडा घी यूज़ करते हैं तो वो लगा लीजिए और दोनों तरफ से अच्छी तरह से सेक लीजिए। जैसे ये गोल्डन ब्राउन हो जाए तो इसको निकाल लीजिए। तो मैंने इसी तरह से पराठे सेक लिए हैं। तो ये देखिए करारे करारे और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी पराठे, मक्खन के साथ, दही के साथ, किसी भी चीज़ के साथ खाइए, आपको बहुत ही टेस्टी लगने वाली है। तो मक्खन के साथ खा रहे हैं तो चाय तो ज़रूर बनेगी, तो चाय साथ में चाय लेंगे। तो चलिए इसी के साथ मैं अपनी वीडियो का एंड करती हूँ। और अगर आपको ये methi ke parathe की रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, जब तक के लिए बाय बाय।